छू ले आसमां जमी की तलाश न कर, जी ले जिंदगी खुशी की तलाश न कर, तकदीर बदल जाएगी खुद ही मेरे दोस्त, मुस्कुराना सीख ले वजह की तलाश न कर। प्यारे दोस्तों, मैं बाबूराम पटेल आप सबका अपने YouTube चैनल biology Zone में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज जो हम टॉपिक लेकर के आए हैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। यह है phylum Arthopoda का महत्वपूर्ण जीनस Palaemon, जिसे आप Prawn भी कहते हैं, Prawn, ठीक है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Palaemon के बारे में, Indian fresh water prawn. तो चलिए इसके क्लासिफिकेशन की हम बात करते हैं, Palaemon की क्लासिफिकेशन की बात करते हैं। देखिए इसके क्लासिफिकेशन में phylum आप समझ रहे हैं कि हम लोग जो phylum बात कर रहे हैं Arthopoda की, और इसका जो सब phylum है, सब phylum है मैंडिबुलेटा, और क्लास इसका crustacea है। crustacea, यह बात जरूर ध्यान रखिएगा दोस्त, ठीक है। क्रस्टेशियन में डिम्बक रूप, ये TGT pgt दोनों के सिलेबस में शामिल है, ठीक है। तो crustacea की बात कर रहे हैं क्लास, और इसका सब क्लास जो है मैलकोस्ट्राइका है, ठीक है। इसका सब क्लास क्या है, मैलकोस्ट्राइका, और आर्डर है डेकापोडा। डेकापोडा, डेकापोडा का मतलब आप समझिए, डेका मतलब दस, ठीक है, डेका मतलब दस, पोडा माने इसमें लेग्स, इसमें कितने होते हैं, दस लेग्स होते हैं, ठीक है, दस, टेन लेग्स, इस कारण इसको क्या कहते हैं, डेकापोडा। फैमिली इसकी क्या है, पैलिमोनिडी है, पैलिमोनिडी है इसकी फैमिली, और जीनस Palaemon की बात करने चल रहे हैं, और यही स्पीसीज है मेलकोम सोनी, ठीक है, मेलकोम सोनी इसकी जो है स्पीसीज है। तो चलिए देखा जाए इसका सबसे पहले जो क्लास है, क्लास हम समझ रहे हैं, देखिए इसलिए मैंने फिर से लिखा crustacea, आप भूले ना, crustacea हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें आप लोग ये हम लोग शामिल किए हैं। इसका एग्जाम्पल crustacea में कौन कौन है, Prawn के अलावा भी उसको भी देख लिया जाए तो ये Prawn, Prawn है, ठीक है, और इसमें क्रैब केकड़ा भी है, लॉबस्टर्स भी है। लॉबस्टर्स आप समझते हैं जैसे स्कॉर्पियंस आते हैं, बिच्छू, और एक है वाटर फ्लियाज। वाटर फ्लियाज का मतलब जो है जल पिस्सू, इसे कहते हैं जल पिस्सू, ठीक है, यह भी शामिल है इसमें। और देखिए अगली खास बात क्या है कि Palaemon commonly called prawn, Palaemon के समान रूप से क्या कहा जाता है, इसे Prawn कहा जाता है, Prawn कहा जाता है मेरे दोस्त, ठीक है, Palaemon को Prawn, झींगा मछली। और यह कहाँ पाई जाती है, फाउंड इन फ्रेश वाटर। ये कहाँ होती है, यह फ्रेश वाटर में पाई जाती है, found in fresh water streams. Streams मतलब क्या, धारा, ठीक है, धाराएं, रिवर्स नदी, लेक्स झील और पॉन्ड्स तालाब। ये जो स्वच्छ जल वाले हैं सभी धारा हैं, नदियां हैं, झील हैं, तालाब हैं, वहाँ यह उपस्थित होती है झींगा मछली, ठीक है। और इसकी खास बात क्या है, इट इज नॉक्टर्नल, यह क्या होता है, रात्रिचर होता है, रात्रिचर होता है। दिन के समय में क्या करता है कि देखिए हाई हाइडिंग इटसेल्फ, अपने आप यह छिप जाता है at the bottom during day, दिन के समय में अपने आप यह क्या करता है, बॉटम में जल का जो स्तर है उसके बिल्कुल गहराई में जाकर एकदम तली में नीचे यह छिप जाता है दिन के समय में, और रात्रि के समय में ही यह चलता है, ठीक है, शिकार करता है, अपनी भोजन की तलाश में चलता है। दुनिया का हर शौक पाला नहीं जाता, कांच के खिलौनों को उछाला नहीं जाता, मेहनत करने से हो जाती हैं मुश्किलें आसान, क्योंकि हर काम तकदीर पर टाला नहीं जाता। मेरे दोस्त, आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, बिल्कुल लगन के साथ पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है, क्योंकि आपको एक टारगेट बनाना है, टारगेट आपका एक होना चाहिए तो निशाना आपका एक बनेगा और एक बन गया तो दोस्त आप वहाँ तक जरूर पहुँच जाएंगे। देखिए, हम इसके स्पीसीज़ की बात कर रहे हैं दोस्त, स्पीसीज़ की इंडियन स्पीसीज़ कौन-कौन सी हैं, जैसे Palaemon सर्सिनस है, ठीक है, कार्सिनस यानी Palaemon कार्सिनस, और यह 10 से 30 इंच तक यह क्या होती है, लंबी होती है, 10 से 30 इंच तक होती है Palaemon कार्सिनस, ठीक है। और Palaemon रूडिस है, दूसरी Palaemon आईडी है और Palaemon लेमरी है, और उसके बाद एक है Palaemon मेलकोमसोनी, ठीक है। इसकी जो है लंबाई कितनी होती है, 1 से 5 इंच तक होती है। और यह जो Palaemon है यह ओमनीवोरस है। ओमनीवोरस मीन्स यह सर्वाहारी है, यानी साग सब्जी का भी आनंद लेता है। और ये कुल मिला के कहें तो जो एल्गी है और मॉस है उसके साथ साथ कुछ इंसेक्ट को भी यह खा जाता है, ठीक है। ओमनीवोरस है। बाइलेटरल सिमेट्री पाई जाती है इसमें, बाइलेटरल सिमेट्री, ठीक है, अर्थात इसको बीचों बीच आप देखें कर दें तो दो बराबर भाग में क्या हो जाएगा, ये डिवाइड हो जाएगा। और इसका जो कलर है, कलर कैसा है भाई, यंग Prawn जो होता है, जो वयस्क Prawn होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है, इसके शरीर पारदर्शी होता है, ठीक है, एकदम चमकता रहता है। और पैल अर्थात यह पीले कलर का अथवा ब्लूइश परफेक्टली व्हाइट अपीयरेंस, ब्लूइश अथवा ये व्हाइट अपीयरेंस भी दर्शाता है, ठीक है, प्रकट होता है सफ़ेद कलर में भी। और अगर इसके हम अब यहाँ पर ध्यान दीजिए मेरे दोस्त, अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि body is composed of two parts. इसकी जो बॉडी होती है दो भाग में बंटी होती है और कुल इसके शरीर में कितने खंड होते हैं तो हम आपको बता दें कुल इसके शरीर में 19 खंड होते हैं। Prawn के शरीर में कुल 19 खंड होते हैं, जो दो भाग में इसका शरीर बटा होता है। दो भाग कौन-कौन से हैं, एक तो एंटीरियर है और दूसरा पोस्टीरियर। एंटीरियर रिजिड सिफाइलोथोरक्स होता है, एंटीरियर भाग सिफाइलोथोरेक्स, और पोस्टीरियर मूवेबल एब्डोमेन होता है, जो मूव करने वाला होता है, ये नॉन मूवेबल होता है। और ये 19 जो भाग है, एंटीरियर में 13 खंड होते हैं और जो पोस्टीरियर है उसमें 6 खंड होते हैं, 6 सेगमेंट। अब 13 भी दो भाग में बढ़ जाता है, हेड भाग में जो है 5 और थोरेक्स भाग में 8, तो 8 5 13, और जो है 6 किसमें होते हैं, एब्डोमेन में। और इसमें अगर हम लेग की बात करें तो 10 वॉकिंग लेग होते हैं। कितने होते हैं मेरे दोस्त, इसमें 10 जो है वॉकिंग लेग होते हैं, वॉकिंग लेग 10 होते हैं। मत सोच कि तेरा सपना क्यों पूरा नहीं होता, हिम्मत वालों का इरादा कभी अधूरा नहीं होता।
जिस इंसान के कर्म अच्छे होते हैं उसके जीवन में कभी अंधेरा नहीं होता मेरे दोस्त। तो आप बिल्कुल लगन और मेहनत के साथ जुटिए पढ़ाई में, तब तो मज़ा आने वाला है, ठीक है। चलिए, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार हैं तो आप इस वीडियो को लाइक करना तथा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे दोस्त, ठीक है। और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा आपका एक शेयर यहाँ पर कई लोगों के ज़िंदगी संवार सकता है, तो वीडियो को शेयर भी कर दें। चलिए, दस वॉकिंग लेग्स इसमें होते हैं, मैंने बात किया था। अब इसकी हम मार्फोलॉजी की बात करते हैं मेरे दोस्त, मार्फोलॉजी की बात करते हैं। जिसकी मार्फोलॉजी की अगर बात करें तो देखिए इसका जो बॉडी है दो खंड में सबसे पहले बटा है। एक तो है यहाँ से आप देख रहे हैं एब्डोमन, ठीक है, यहाँ आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ तक, और दूसरा भाग यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ ये एब्डोमेन है और ये भाग सिफेलोथोरेक्स है, दो भाग में बटा है। इसमें टोटल खंड कितने होते हैं मेरे दोस्त, तो होते हैं नाइनटीन, उन्नीस इसमें खंड होते हैं। अब जो एब्डोमेन है और सिफेलोथोरेक्स हैं, इसकी हम बात करते हैं, सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमेन की। तो अब ध्यान दीजिए जरा कि इसमें जो सिफेलोथोरेक्स होता है इसमें कौन-कौन से, जो एब्डोमेन है मैंने बताया था इसमें छः भाग होते हैं, कितने भाग, छः, और जो सिफेलोथोरेक्स है इसमें कितने हैं, तेरह, ठीक है, सिफेलोथोरेक्स में तेरह हैं। तो ध्यान रखिए। अब यहाँ पर कंपाउंड आई है और सबसे पहले ये जो इसकी आ, इसमें टांगे आप देख रहे हैं, मैंने आपको एक बार मैं आपको बता दूं, यह जो टांगे हैं, यह जो टांगे हैं भाई, यहाँ पर आप देख रहे हैं कितनी हैं, पाँच, पाँच जोड़ी। ये प्लियोपोड्स हैं, प्लियोपोड्स हैं फाइव पेयर। ये किसके लिए उत्तरदायी होती है, ये स्विमिंग के लिए, ये तैरने के लिए उत्तरदायी होती हैं। जबकि यह जो टांगे हैं यह इसके जो है वॉकिंग लेग्स कहलाती हैं, वॉकिंग लेग्स होती हैं, ठीक है। मैंने बताया दस वॉकिंग लेग्स होती हैं, ठीक है, दस वॉकिंग लेग्स होती हैं। अब इस वॉकिंग लेग में भी दो प्रकार की लेग होती हैं। अब यहाँ ध्यान रखिए, दो प्रकार की लेग कौन होती हैं, एक चिलैट लेग होती हैं और एक नॉन चिलैट लेग होती हैं। चिलैट और नॉन चिलैट दो शब्द हैं, इन शब्दों को समझिए। चिलैट लेग क्या है और नॉन चिलैट क्या है, इसमें सबसे बड़ा कौन लेग होता है, यह क्वेश्चन पूछा है, सबसे बड़ा लेग कौन होता है। तो सबसे बड़ा लेग जो होता है भाई, हम आपको बता दें, जो चिलैट लेग होता है इसमें जो है दूसरी, दूसरा जो जोड़ी होता है वह बड़ा होता है। देख रहे हैं आप, यह जो दूसरा, दूसरा जो आ, इसमें पेयर्स है लेग का चिलैट लेग है, यह सबसे बड़ा है, सबसे लार्जेस्ट होता है और जो है मजबूत भी होता है फीमेल की तुलना में, ठीक है। अब चिलैट और नॉन चिलैट को समझिए। देखिए इसमें फर्स्ट चिलैट लेग और सेकंड चिलैट लेग दो हैं। यही जो होते हैं चिलैट क्यों कहला रहे हैं, इसके आप इंड पर देखिए, ये नाखुर, नाखुर की तरह संरचनाएं हैं यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, और अन्य में भी नहीं है, इन जगहों पे नहीं है नाखुर की संरचना। तो जिनमें ऐसी संरचना पाई जा रही है उसे हम कहते हैं चिलैट लेग। आपने जैसे देखा होगा पशुओं में, गाय में, भैंस में उसके जो खुर होते हैं कुछ ऐसी ही संरचना में वो डिवाइड होते हैं, ठीक है। तो ऐसी संरचना यहाँ पर पाई जा रही थी, ये चिलैट लेग हैं, और जिसमें नहीं है वो क्या है, वो नॉन चिलैट हैं, ठीक है। अब आपको बता दें कि इसकी जो बॉडी होती है, जो ये कवरिंग होती है, यह जो भाग है, यह थोड़ा सा आप देख रहे हैं, ये जो नीचे वाला भाग है ये गिल कवर है। क्या है मेरे दोस्त, यह गिल कवर है, ठीक है।
गिल कवर कहलाता है। ये देख रहे हैं आप गिल कवर, ये नीचे, क्योंकि इसके नीचे होता है गिल, ठीक है, गिल होता है। और ऊपर का जो भाग है पूरा ये क्या कहलाता है, कैरापिस कहलाता है। और उसके बाद हिपैटिक, हिपैटिक स्पाइन है, यहाँ पर ये भाग अग्रभाग हिपैटिक स्पाइन है, एंटीनल स्पाइन है, और इसमें कंपाउंड आई है। क्या है मेरे दोस्त, कंपाउंड आई इसमें उपस्थित होती है। और यह भाग जो इसका है नुकीला बढ़ा है सुंड की तरह, यह कहलाता है रोस्ट्रम। क्या कहलाता है मेरे दोस्त, यह रोस्ट्रम होता है, ठीक है। बाकी इसमें आप ये एंटीन्यूल्स इसका देख ही रहे हैं, ठीक है, एंटीन्यूल्स है ही। और यह जो भाग है, मैं आपको बता दूं, जो सिफेलोथोरिक्स होता है नॉन मूवेबल होता है, जो एब्डोमेन भाग होता है ये पूरा भाग ये मूवेबल होता है, मूवेबल, ये ऐसे मूव करेगा, ऊपर भी उठ जाएगा और नीचे भी हो जाएगा, मूवेबल होता है। अब इसकी बात करें, जो सबसे नीचे आप देख रहे हैं यूरोपोड, क्या है, एक जोड़ी यूरोपोड, और यहाँ पीछे इसके पुच्छ भाग में टेल्सन है। टेल्सन इसका जो है, इसका जो है ट्रू जो है यह खंड नहीं माना जाता है। टेल्सन, टेल्सन एकदम पीछे का भाग है। तो चलिए आगे हम इसका विस्तार से इसके खंडों में आपको हम बांट करके दिखाते हैं। दृढ़ विचार एक दिन सारे आयाम तोड़ देते हैं, हौसलों की पतवार से नदियों का रुख मोड़ देते हैं। इंतजार करने वालों को हरदम वही मिलता है जिसे जीतने वाले अक्सर छोड़ देते हैं। मेरे दोस्त, तो आप बिल्कुल कोई भी पॉइंट्स आप छोड़िए नहीं। अगर आप लक्ष्य बना करके चल रहे हैं, पढ़ रहे हैं, तो किसी भी पॉइंट्स को छोड़ना नहीं है। सौ परसेंट आपको पूरी अपनी ताकत का सौ परसेंट झोंक देना है, पूरी सौ परसेंट अपनी मेहनत का पूरा सब कुछ झोंक देना है इस जो है प्रवक्ता बनने के पद के लिए, ठीक है। तो चलिए हम बात कर रहे थे अभी Palaemon की। तो body is divided into 19 segments और सोमाइट्स, 19 खंड में बटी होती है अथवा सोमाइट्स में बटी होती है। इसमें जो appendages होते हैं 19 पेयर होते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ ध्यान रखिएगा, 19 पेयर इसमें appendages होते हैं और इसकी जो बॉडी बटी होती है किसमें, कितने सेगमेंट्स में, तो 19 खंड में, और appendages होते हैं 19 पेयर, ठीक है। 19 खंड 19 पेयर appendages पेयर में होते हैं, ठीक है। अब यहाँ ध्यान दीजिए कि ये जो appendages होते हैं इनको तीन भाग में भाई बांट दिया गया है। कितने भाग में? तीन भाग में इसको बांट दिया गया है इसके appendages को। अब यहाँ ध्यान रखिएगा, एक सिफेलिक appendages है, दूसरा थोरेसिक appendages है। सिफेलिक और थोरेसिक appendages, ये दोनों जो है, ये सिफेलिक थोरेक्स, सेफेलिक appendages और जो है थोरेसिक appendages, ये किसके भाग हैं, ये किसके भाग हैं भाई? तो ये भाग हैं, हम आपको बता दें, सिफेलोथोरेक्स के। सिफेलोथोरेक्स देख रहे हैं, सिफेलिक और थोरेसिक, ठीक है, सिफेलोथोरेक्स भाग है और ये एब्डोमिनल है। यह छह जोड़ी appendages होते हैं एब्डोमिनल appendages, और ये दोनों मिलाकर के आठ पाँच कितने होते हैं, तेरह जोड़ी होते हैं। सिफेलिक appendages फाइव पेयर होते हैं। अब फाइव पेयर जो है, अब ये फाइव पेयर में कौन कौन से होते हैं भाई, यहाँ पर समझिए, Aunty aunty man maxi maxi, ठीक है, अभी एक मैक्सी और है, ठीक है, maxi maxi aunty aunty man, ठीक है, ऐसा समझिए। तो आंटी आंटी दोनों आंटी मैक्सी मैक्सी पहनती हैं, मैन तो पहनेगा नहीं, ठीक है। तो इसका जो हेड ये appendages कहलाता है, जो सिफेलिक appendages होता है पांच जोड़ी, इसका हेड appendages कहलाता है, ठीक है, जिसमें एंटीन्यूल्स और एंटीनी, मैंडिबल्स और मैक्सिली और मैक्सिली, ठीक है, मैक्सिली ये होते हैं। और उसके बाद अगर हम बात करें जो थोरेसिक appendages हैं, तो ये इसकी संख्या आठ जोड़ी होती है थोरेसिक appendages की, और यह आठ जोड़ी फिर से दो भाग में बट जाता है। तीन जोड़ी जो है मैक्सिलीपीड्स होती हैं, अब पांच जोड़ी जो होती हैं, होती हैं पेरियोपोड्स होते हैं, ठीक है, पैरा पेरियोपोड्स होते हैं पांच जोड़ी मैक्सिलीपीड्स। ये मैक्सिलीपीड्स जो होती हैं फुट जॉ होती हैं, और जबकि ये पांच जोड़ी जो होती है पेरियोपोड्स होती हैं, ये वॉकिंग लेग्स होते हैं। क्या होते हैं? वॉकिंग लेग्स होते हैं। और ये वॉकिंग लेग्स हम आपको बता दें दो भाग में बटे होते हैं, एक तो चिलैट और एक नॉन चिलैट। आगे मैं समझाता हूँ इसको, ठीक है, लेकिन तब तक लिए एब्डोमिनल जो appendages है इसको देख लीजिए, जो छह जोड़ी होता है एब्डोमिनल appendages, इसमें छह जोड़ी में से पांच जोड़ी जो होते हैं एब्डोमिनल appendages, ये स्विमिंग के लिए होते हैं, स्विमिंग प्लियोपोड्स कहलाते हैं, ठीक है। अभी मैंने बताया था एक यूरोपोड्स होता है और पांच प्लियोपोड्स होते हैं, ठीक है, ये स्विमिंग के लिए होते हैं, जो बैक साइड में इसके थे ना एब्डोमिनल पोर्शन में, ठीक है, थोड़ा स्मॉल थे किसकी तुलना में, वो जो चिलैट और नॉन चिलैट थे। और छह जोड़ी जो है यहाँ छह जोड़ी से होते हैं, और यहाँ ये यूरो यूरोपोड्स होते हैं। छठवां जो जोड़ी होता है वही होता है यूरोपोड्स, ठीक है, छठवां जोड़ी। पांच जोड़ी तक तो स्विमिंग प्लियोपोड्स हो गए, और छठवां जोड़ी जो है यूरोपोड्स हो गया। और ये किस टाइप के होते हैं ये पोड्स? बाई रेमस टाइप के होते हैं। किस टाइप के होते हैं दोस्त? ये बाई रेमस टाइप के होते हैं। देखिए अब हम यहाँ आपको आगे बता दें कि क्या है इसकी कंडीशन, इसको समझिए जरा। इसमें जो ये बताया कि हेड appendages होते हैं, तो देख रहे हैं आप कि aunty aunty max man maxi maxi, ठीक है, मैक्सिली, ये पांचों नाम हैं। अब यहाँ पर जो फाइव पेयर प्लियोपोड्स होते हैं, फाइव पेयर पेरियोपोड्स होते हैं, वॉकिंग लेग होते हैं, दो भाग में बटे होते हैं, जो लार्ज होते हैं थोड़े से। फर्स्ट एंड सेकेंड पेयर जो होता है, जो फर्स्ट और सेकेंड पेयर लेग्स हैं वो चिलैट कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? चिलैट। और चिलैट की मैंने विशेषता बताया, इसमें नाखुर कहते हैं इसको, इस तरीके से इसमें बाहर की तरफ ये बटा रहता है, ठीक है, जैसे आप पशुओं में देखते हैं, मैंने बात बताया भी। और तीसरा चौथा पांचवा जो जोड़ी होता है नॉन चिलैट होता है, नॉन चिलैट होता है, इस तरह से लास्ट मिनट में संरचना होती है इसकी। और ये जो चिलैट की विशेषता है, जो दूसरा जोड़ी होता है, दूसरा जोड़ी होता है वो लार्ज होता है, more powerful than female, more powerful than female, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है जो सेकेंड जोड़ी चिलैट है, ठीक है। जीत की खातिर बस जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए, यह आसमान भी आएगा जमी पर, बस इरादों में जीत की गूंज चाहिए मेरे दोस्त, इरादों में जीत की गूंज चाहिए। चलिए हम बात करते हैं Prawn. Prawn जो है अभी मैं बात कर रहा था इसके appendages के नाम की सभी नाम क्या क्या हैं तो उसको भी एक बार देख लिया जाए। इसमें जो 19 पेयर appendages होते हैं, 19 पेयर appendages में देखिए जरा क्या क्या हैं भाई, 5 सिफेलिक appendages हैं, 8 थोरेसिक appendages हैं और 6 एब्डोमिनल appendages हैं। अभी मैंने बात किया था 8 5 13 13 6 19, 19 हो गए। अब इनके नाम ये देखिए जरा, पांचों ये नाम हैं, एंटीन्यूल, एंटीना और मैंडिबल, मैक्सुला और मैक्सुलिली, ठीक है, ये 5 हो गए। अब थोरेसिक appendages में देखिए, थोरेसिक appendages में जो 8 होते हैं तो देखिए 4 4 8 हैं। अब इसको देखिए, first maxilliped, second maxilliped, third maxilliped, ठीक है, मैक्सिलीपीड होते हैं फर्स्ट से थर्ड तक। फिर फर्स्ट वॉकिंग लेग्स, और वॉकिंग लेग्स आप जानते हैं कि कितने होते हैं, 5, ठीक है, 5। तो फर्स्ट वॉकिंग लेग और सेकंड वॉकिंग, थर्ड और फोर्थ, फिफ्थ, 5 जोड़ी हैं तो 5 दूनी कितने हो गए, 10, 10 वॉकिंग लेग होते हैं इसमें, ठीक है, 10 वॉकिंग लेग। और जो कि कहाँ उपस्थित होते हैं, थोरेसिक appendages में होते हैं। किस अपेंडेज में, थोरेसिक appendages में होते हैं। और जो एब्डोमिनल appendages हैं, इसमें आप समझिए कि इसमें जो एब्डोमिनल appendages हैं 6 जोड़ी हैं, 6 पेयर्स हैं। तो इसमें देखिए first pleopod, second pleopod, third, fourth, fifth, fifth pair तक तो प्लियोपोड होते हैं, लेकिन जो छठा पेयर होता है वो यूरोपोड कहलाता है। क्या कहलाता है मेरे दोस्त, यूरोपोड कहलाता है। अब चलिए हम बात कर लें इसमें जो आ, कुल मिलाकर अपर्चर जो उपस्थित होते हैं Palaemon में कुल कितने अपर्चर होते हैं उसकी बात करते हैं। सफलता उन्हीं कामों को करने से मिलती है जिनको करने का मन नहीं करता मेरे दोस्त, जिनको करने का मन नहीं करता। तो आप बिल्कुल लगे रहिए, डटे रहिए। चलिए हम बात करते हैं अब एक्सटर्नल अपर्चर की। जो इसमें एक्सटर्नल अपर्चर होते हैं कितने होते हैं मेरे दोस्त, आप समझिए 6 इसमें एक्सटर्नल अपर्चर होते हैं। कौन कौन सा, एक तो माउथ हो गया, दूसरा रीनल अपर्चर हो गया, तीसरा जो है फीमेल जेनाइटल अपर्चर हो गया और मेल जेनाइटल अपर्चर हो गया, और ओपनिंग ऑफ द स्टेटोसिस्ट हो गया, और अंतिम जो है एनस हो गया। तो इतने इसमें इतने 6 अपर्चर्स होते हैं, 6 अपर्चर्स होते हैं। आप यह बात ध्यान रखिएगा मेरे दोस्त, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यह प्राण, इसको आप इसका पूरा नोट्स बना लीजिए, एक एक लिख लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैं आपको कहना चाहूँगा कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठ ऐ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और जीने का मज़ा भी आएगा, जीने का मज़ा भी आएगा मेरे दोस्त। चलिए आज के हमारे इस वीडियो में बस यहीं तक। आपको यह हमारा वीडियो कैसा लगा आप एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay, thank you.